दोस्तो एक बात तो क्लियर हो चुकी है अगर सब साथ मिल जाएं तो कुछ भी होना मुश्किल नहीं है TikTok इंडिया में बैन हो चुका है इतने टाइम से बाते चल रही थे कि बैन होगा या फिर नहीं होगा अब क्या है कि इंडिया में 59 चाइनीज एप्लिकेशन बैन कर दी गई है TikTok, UC Browser, Shared ऐसी काफी सारी एप्लिकेशन है जो कि अब इंडिया में बैन हो चुकी है मैं आपको डिस्रिप्शन में पूरी लिश्ट दे दूगा वहाँ से आप चेक कर सकते हैं अच्छे से चेक करो और अपने सारे फोन देखो गर के कोई भी वाइरस रहना नहीं चाहिए आपके फोन में अभी यह एक पहला step है बहुत ही श्ट्रोंग है लेकिन यह एक पहला step है आगे और बहुत ही steps लेने बाकी है अभी दोस्तों यह applications की बात है इनका को alternative अराम से मिल जाएगा जो ऐसी चीज़ें जिनका अभी alternate अवेलेवल नहीं है उनको भी बैन करने में थोड़ा सा time लगने वाला है जैसे कि अगर मैं smartphones की बात करता हूं तो अभी इंडिया में आप देखोगे तो उतने ज्यादा options नहीं है non Chinese smartphone brands के तो ऐसे में time दरेगा बर हो सकता है कि इंडिया में जो Chinese companies काम कर रही हैं उनके ओपर भी कुछ न कुछ मुसीबत आ सकती है अनुले time में तो Poco, Xiaomi, Realme, OnePlus ये इंडिया में बहुत ही popular हो चुके हैं और इस बार तो Motorola ने भी अच्छा phone launch की है Moto One Fusion Plus तो ऐसे में जब तक हमें इनकी टक्कर का phone इनके price पे नहीं मिलता तब तक इनको पूरी तरह से बाइकोड करना बहुत ही मुश्किल है अगर आप इसी तरह से अवाज उठाते रहे तो non Chinese smartphone brands भी आगे उठके आएंगे और वो पूरी टकर देंगे Chinese smartphones को अब देखते हैं इस काम में कितना time लगता है ऐसा होना possible तो है time कितना लगेगा ये कुछ भी confirm नहीं है देखते हैं बाकी क्या होते है अनुले टाइम में अगर आपके mind में PUBG को लेकर doubt है तो देखो PUBG क्या है कि South Korean Company और China इनका mixture एक है तो इसलिए फिलाल उसको band नहीं किया गया देखते हैं बाकी आने उने time में क्या आप डिटाता है इसको लेकर फिलाल तो PUBG इंडिया में band नहीं हुई है अब दोस्तों मुझे आज बहुत सारा काम है मेरे सारे phone मुझे चेक करने है कि कोई भी virus इन में छूट ना जाए तो आप अपना phone चेक करो मैं अपने phone चेक करता हूँ और फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में मुझे उमीद है आपको कुछ help मिली होगा आज की वीडियो से अगर आपको help मिली हो तो वीडियो को like और share करना मत भूलिएगा और मेरी तरह आप भी अपना phone clean करना start कर दीजिए time रख सकता है काफी सारी applications है वैस्तो मैं use नहीं करता कोई भी Chinese app फिर भी check करना पड़ेगा कई कोई एप रहना जाए क्योंकि pre install भी काफी सारी apps आती हैं आज की rate में जो की China की होती है चलिए मैं अपने काम start करता हूँ आए कर अब है कि आए अब है